Hello everyone, वीडियो में आज हम डिसकस करने वाले हैं HRA की exemptions के बारे में कि किस तरीके से HRA की exemptions को आपको claim करना होता है कैसे आप calculate करेंगे अपनी HRA exemption को, क्या total amount जो आप rent का pay कर रहे हैं वो total आप claim कर सकते हैं as a HRA exemption और यहाँ पर मैं आपको government utility का calculator भी discuss करूँगे जिसका use करके आप in just a few seconds पता लगा सकते हैं कि आपकी जो HRA exemption है वो कितनी आप अबेग कर सकते हैं इसके अलावा मैं यह भी बात करूँगी इस session में आज कि अगर आप self-employed है और rent पे रह रहे हैं तो उस situation में आप किस तरीके से जो आप rent पे कर रहे हैं उसको as a deduction claim कर सकते हैं और अगर आप employee है आपके employer के थूँ आपको HRA मिल रहा है और लेकिन आप rent पे नहीं रह रहे हैं आप उने parents के मकान में रह रहे हैं तो उस case में आप किस तरीके से HRA के benefit को avail कर सकते हैं तो इन सब questions का answer आज हम इस video में देखेंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक important information आप सब के लिए कि हमारा जो income tax return का ITR 1 filing course है वो लाइब हो चुका है for assessment year 2024-25 अगर आप भी course को avail करना चाहते हैं तो course की सारी detail आपके description box में दे दी गई है आप वहाँ पे आपको एक link दिया गया है उस link पे जाकर course को avail कर सकते हैं course के थूँ आप खुद से इतने capable हो पाएंगे कि अपनी income tax की return आप खुदी file कर पाएं course में सब कुछ बहुत easily और concept के साथ आपको समझाया गया है तो आप बात कर लेते हैं इस session की सबसे पहले हम discuss करेंगे HR-A के बारे में house rent allowance के बारे में HR-A की अगर हम बात करें तो HR-A होता है house rent allowance जो आपके employer से आपको मिलता है यह आपकी CTC का part होता है आपकी salary structure का part होता है इस allowance की through आप अगर rent पे रह रह रहे हैं और अगर आप rent pay करते हैं third party को अपनी landlord का अगर आप rent pay कर रहे हैं तो जितना amount आप rent pay कर रहे हैं उसकी exemption claim कर सकते हैं अगर आपको HR-A मिल रहा है तो अगर आपको HR-A मिलता ही नहीं है अगर आपकी CTC का part नहीं है HR-A तो जो आप rent pay कर रहे हैं उसको आप as a HR-A claim नहीं कर सकते हैं किसी और section में आप उसको claim कर सकते हैं that is section ATGG जी कहा है वो ATGG section होता है उसके बारे में अभी हम बात करेंगे अभी हम बात करें है house rent allowance की HR-A की HR-A आपको calculate कैसे करना होता है देखी जितना rent आप pay कर रहे हैं वो total rent आपको allowed नहीं होता है as a HR-A exemption इसके criteria होते हैं इनकी तीन condition है तीनो conditions के according आपको HR-A को calculate करना होता है जो भी minimum amount आपका निकल के आता है उस amount की आपको exemption मिलती है जब आप अपने income tax की return को file करते हैं तब उसके जो criteria है team वो ये तीन criteria है सबसे पहला actual जो HR-A है वो आपको आपके employer से मिल कितना हाई सबसे पहला point लिए second point आप rent कितना पे कर रहे है minus 10% of your salary यहाँ पर अगर मैं salary की बात करूं तो यहाँ पर salary की two components होते हैं आपकी basic salary plus tier insurance salons okay salary का मतलब यहाँ पर यह है next to third income parameter है वो है 50% of salary अगर आप metro cities में रह रहे हैं निसे की Delhi, Mumbai, Kalbata अगर आप metro cities में रहे हैं तो 50% of your salary अगर आप non metro cities में रहे हैं तो 40% of your salary अब आप तीनों conditions की according अपना हम अगर HR calculate करें तो जो भी minimum amount आपका निकल के आएगा वो आपकी होती है exemptions अगर मैं इसको एक example के साथ देखू ठीक है let's suppose Mr. A है ठीक है इसकी जो पूरे साल की salary है five lakh of days है ठीक है rent यह pay कर रहा है 10,000 पर मत और HR इसको अपने employer से मिलता है 12,000 पर मत अब इस example के according हमें यह तीनों condition सेट करनी है HR कितना मिल रहा उसके employer से उसको 12,000 पर मत अगर मैं पूरे साल के बात करूं that is 144,000 रैट कितना pay कर रहे हैं वो 10,000 पर मत हम पूरे साल का निकाल रहे हैं तो 1,20,000 – 10% of salary 10% of salary 10% of salary मतला 10% of 5 lakh तो यह amount कितना आ जाएगा आपका 1,20,000 – 50,000 that is 70,000 रुपीस next आपका credit area 50% let's suppose हम Delhi का case ले रहे हैं तो इसकी salary है 5 lakh 5 lakh का 50% अगर मैं तो इन तीनों amount में से जो भी आपका minimum amount है विचिस 70,000 रुपीस इतना आपको exemption claim होगी while you are filing your income tax return income tax return में आप इसको किस तरी किसे claim करते हैं आपकी जो भी salary है जैसे यहां पर हमारी 5 lakh रुपीस salary है ठीक है तो यह जो HRA का component है वो इसी का ही part है इसमें से आप less करनेंगे 70,000 रुपीस फिर आपकी जो standard deduction है 50,000 रुपीस वो less होगी तो जो भी amount निकल के आएगा उस amount के उपर आपको पना tax pay करना है तो यह जो HRA का allowance होता है जब हम salary को net salary को calculate करने होते हैं हमें उसी time पर इसको deduct कर देना होता है तो यह इस तरीके से आपको HRA की अपनी calculation करनी होती है ठीक है इस calculation का अगर मैं यह तो हमने अभी जिसे physically calculation करी है on a paper इस calculation को करने के का जो government का calculator भी है अब उस calculate करेंगे same example में वहां पर यह हमारा वह calculator जो government calculator में बात कर रही थी इसका जो link है मैं description box में mention कर दूँ है आप आप से इस calculator को access कर सकते हैं यह जो calculator है यह income next department ने दिया हुआ है अब इस calculator के दूँ देख लेते हैं कि आप किस तरीके से अपनी liability को calculate कर सकते हैं यहां पर भी देख आपल में salary हमने ली थी 5 lakh rupees हमने यहां पर 5 lakh rupees को mention कर दिया okay फिर उसके पाद ही पूछ रहा है अगर salary के लावा आपका कोई DA भी आपको मिलता है तो यहां पर आपको DA का amount लिखना है हमारे case में कुछ नहीं है हमने zero mention कर दिया then commission अगर आपको turnover की commission भी कुछ मिलती है तो भी आ हमारे case में नहीं है हमने zero mention कर दिया HRA received HRA मेरे example के according इसको कितना मिल रहा था वह मिल रहा था इसको 12,000 per month तो यहां पर हम कितना लिख देंगे पूरे साल का 144,000 नेक्स था रेंट पे पूरे साल के उने रेंट पे किया था तो वह 1,20,000 पे कि रहा था और यह metro city में रहते हैं नहीं रहते हैं उसके उपर आपको टिक कर देंगा है नन क्यालकुलेट अब देखे कितना सिंपल है क्यालकुलेटर के थूस को क्यालकुलेट करना इसने अपने आप आपका निकाल के दे दिया कि आपका जो एक्चरा है 144,000 जो आपके employer से ह्चरा मिल रहा है उसमें से 70,000 अमाउंट जो है आपका exempt है ठीक है? और जो आपका टाक्सेबल हरे है वो होगा आपका 74,000 तो यह एक छोटा सा काल्कुलेटर है जो इंकम टक्सी वेबसाइट पर दिया गया है आप इस काल्कुलेटर के थूप खुद से बहुत एजिली इंजस्ट फ्यू सेकिंड काल्कुलेट कर सकते हैं कि आपको हरे की कितनी बिलने वाली है पर भी Rented Accommodation Must Not Been Out By Individual उस Individual के नाम पर कोई भी property नहीं होनी जए यहां पर जहां पर रहे रहे है वो उस जगह पर उसकी कोई property नहीं होनी जए Same city में उसके नाम पर कोई property नहीं होनी जए उसकी फॉसके नाम पर कोई property नहीं होनी जए तब यू वो HRA का claim जो है avail कर सकता है तो यहां पर यह city की बात कर रहे हैं कि same city में आपके नाम का कोई मकान नहीं होना चाहिए अगर आपका किसी और city में नाम का मकान है तो आप इस exemption को क्लेम कर सकते हैं इसको भी मैं अगर मैं example के साथ समझू let's suppose आप जो जौब कर रहे हैं वो कर रहे हैं गुरुग्राव में तो इस situation में आप क्या कर सकते हैं अचाल को क्लेम कर सकते हैं क्योंकि जो आपके नाम की प्रॉपर्टी है जहां पर आपकी जौब का एरिया है वो उस city में नहीं है उससे दूसरी सिटी में है बैंगलर और गुर्गावा आप टू डिफरेंट सिटी तो इस केस में आप एचाल को क्लेम कर सकते हैं अगर आपके नेम की प्रॉपर्टी गुर्गावार में ही हुई तो आप रेंट को क्लेम नहीं कर पाएंगे एचाल को क्लेम जो है नहीं कर पाएंगे तो यह थे हमारे एचाल की कुछ कंडिशन्स और कैसे आप इसको काल्पुलेट करेंगे नाओ नेक्स्ट टॉपिक इस एटी डबल जी डिदक्शन्स पो रेंट पे यह सेक्शन आप्लेकेवल होता है उन लोगों पे जो की सालरीड एंप्लॉई नहीं है वो सेल्फ एंप्लॉई है और या फिर उनके एंप्लॉईर से उनको आचारे नहीं मिल रहा है पो अचारे नहीं मिल रहा है तो आप सेक्शन एंप्लॉईर डिद कुक्लेम कर सकते है यहां पर आपको कितनी डिड़क्शन मिलती है यहां पर भी ऐसा नहीं कि जितना आप राइट पे कर रहे हैं तोटल आपको डिड़क्शन मिल जाएंगी इसके भी तीन क्रिटेरिया हैं इन तीन क्रिटेरिया को फुल्फिल करने के बाद जो भी मिनिमम अमाउंट आएगा उतनी आपको डिड़क्शन आपर मिलती है फिर्स्ट है एक्सेस ओप रेंट पेड अगर 10% और अजिस्टिक टोटल इंकम आपको अपनी अजिस्टिक टोट टोटल इंकम आपकी अजिस्टिक टोटल इंकम करेंगी 5% थर्ड है 5000 पर मंट आपको जो है अलाओ होगा तो इन तीनों में से जो भी मिनिममम मांट होगा वह आपको अलाओगा अब आप यहां पर देखिया अर्जस्टिक टोटल इंकम यानि की ATI ठीक है यहां पर दो बार रिपीट हो रहा है ATI आप किस तरी किसी डिफाइन करेंगे अर्जस्टिक टोटल इंकम मिस ग्रोस टोटल इंकम आफ्टर रिडिउसिग आपकी टोटल इंकम सारे हैट्स की इंकम को आपको इंप्यूट करना है टोटल इंकम निकारनी है उसमें से क्या आपको रिडिउस करना है आपकी लोंग टम क्यापिटल गेन आपको हटा देनी ह और जितनी भी reductions आप available करने हैं, ATC to ATU, वो सारी आपको deduct करने हैं, और अगर आप एक NRI है, foreign company है, तो उस income को आपको deduct करने हैं, जब भी आप उपने gross total income calculate करने जाने हैं, तब, फिर जो amount निकल के आएगा आपका, वो है आपकी GTI, फिर आपको ये 3 situations को फुल्फिल करना है, अब अगर मैं इसको एक example के साथ समझो, Mr. A having adjusted total income 5 लेक, यहाँ आपको निकाल के लिए है, लीव सीना, Mumbai, Mumbai में लग, Metro City में है रहे हैं, and rented apartment and pay a rent 15,000 per month, so this rent per year is 180,000, अब इस situation में मुझे calculate करने हैं, अब आगें तीन condition, जीके, 1st, 2nd, 3rd, 1st condition हमारी क्या थी, 10% of adjusted total income में से, मैं को अपना rent minus करना था, rent है मेरा 1,80,000, 10% of adjusted total income 50,000, इसमें से यह less करूंगी तो मेरा आता है, 1,30,000, 2nd condition मेरी थी 25% of ATI adjusted total income, total income है मेरी 5,00,000 की, 5,00,000 का 25% अगर आप calculate करेंगे, that is 1,25,000, 3rd condition आपकी थी 5,000 रुपीज पर मत याने की 60,000 रुपीज एनुली, तो यह आगे आपका 60,000 रुपीज एनुली, इन तीनों में से जो भी minimum amount है, which is 60,000 रुपीज इतना आपको deduction अलाओ होगी under section ATGG, तो ATGG में आप किस तरीके से calculate करेंगे, उसकी भी 3 conditions है, उसकी according आप अपने, जो आप rent पे करके आ रहे हैं, वो आप calculate कर सकते हैं, ATGG को calculate करने के लिए आपको एक form होता है, calculate में अवेल करने के लिए एक form होता है, आपका form 10BA, यह form आपको फिल करना होता है, यह form आपको कहां जाके मिलता है, ATGG को claim करने से पहले, आप क्या करेंगे, अपनी income tax की website पर login करेंगे, वहाँ पर आप देखेंगे, एक forms का section होता है, जहां पर होता है, फाइल your income tax return, उसके नीचे ए forms का option होता है, वहाँ पर आपको सर्च करना है, form 10BA, फार्म 10BA में आपको यह, मतलब हाँ पेज का ही form होता है, इसमें आपके जो लाइनलोड है, उसकी डिटेल मांगी जाती है, पर नमबर और लाइनलोड के डिटेल और किस पर पसे आप इस प्रॉपर्टी को यूज कर रहे हैं, प्रॉपर्टी का रिटर्स क्या है, बढ़ यह छोटा सा form होता है, वह form आपको भरके अपलोड करना होता है, देन आप इस डिट्ट्शन को क्लेम कर सकते हैं, अदरवाइस आप इस डिट्ट्शन को क्लेम नहीं कर सकते हैं, मांगी जे आपनी ये डिट्ट्शन क्लेम करने से पहले form फिल नहीं किया, तो जब आपकी income tax की return process होगी, 143-1 में जो amount आपनी क्लेम किया है, वो amount add back हो किया सकता है, आपके tax amount में और आपको इस amount के ओपर tax pay करना पर सकता है, तो ये बहुत important point है आपके लिए कि आपको form 10BA फाइल करना है, before claiming section 80GG deduction, इसकी वह कुछ conditions है कि आप इसको कप claim कर सकते हैं, या तो आप self-employed है, या फिर आप solid person है, बट आपको HR नहीं मिल रहा है, या फिर अगर आप rank पर है रहे हैं, तभी आप reduction को claim कर सकते हैं, यू, और spouse, और minor child और H.O.E.P. on which you are a member do not have any residential accommodation where you currently reside, जैसे हमारा एचारे में था same condition इसमें भी है, कि same city में आपके नाम पे, आपकी spouse के नाम पे कोई घर नहीं होना चाहिए, तभी आप इस deduction को avail कर सकते हैं, तो यह 3-4 deduction को avail करने की conditions हैं, यहाँ पी, तो आप एक general point हम discuss कर लेते हैं, कि क्या इस deduction को आप तब भी claim कर सकते हैं, जबकि आप rent पे नहीं रह रहे हैं, आप अपने parents के accommodation पे रह रहे हैं, जो property है, वो आपके parents के नाम पर है, आपके नाम पर नहीं है, तो यह tax planning tool है, जो आप use कर सकते हैं, अगर आप एक salaried employee है, तो अगर आप अपने parents के accommodation पे रह रहे हैं, तो आप यह दिखा सकते हैं, कि आप अपने parents को rent पे कर रहे हैं, उसके लिए आपको करना क्या है, आपको online जो भी rent की payment है, online जो सेविया का rate चल रहा है rent का, उतने rate पे आपको online payment करनी है rent की, अपने parents के account में, जिसके नाम पर भी property है, एक proper rent agreement आपको होना चाहिए, यह दो चीजे अगर आपके पास है, payment का proof है, rent agreement है, तो आप अगर आपके employer से आपको HRA का benefit मिल रहा है, तो आप अपने employer को यह proof दे कर, अपने parents की property पे जो आप रह रहे हैं, वहाँ पर भी आप rent दिखा कर HRA को claim कर सकते हैं, बट इसमें ए आप अपने parents को rent pay कर रहे हैं, तो जो आप rent अपने parents को दिखा रहे हैं, उतनी rental income आपके parents के नाम पर taxable होगी, जिसके भी नाम पर वो property है, mother या फिर father, अगर दोनों के नाम पर 50-50 है, तो दोनों के नाम पर वो rental income 50-50 होगी, tax होगी उनके hands में, अगर मान नी जी आप एचार सब्सक्राइब कर रहे हैं, तो उनकी रिटन में भी जरूरी है, आप ये दिखाएं कि वो rent रिसीव कर रहे हैं, तो ये थी छोटी सी वीडियो हमारी एचाने के रिगार्डिं की किस तरीके से आप जो आप rent पे करके आ रहे हैं, उसको क्लेम कर सकते हैं अपने income tax की रिटन म वीडियो आपको पसंद आया हूँ, तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और कोर्स आप अवेल कर सकते हैं हमारा इक जर्वन पाइनिंग का, हमने सारी उसकी डिटेल अपने description box में मेंचन कर रखी हैं, थाइंक यूँ